Hello student, my name is Manish. आज मैं बात करने वाला हूँ छत्तीसगढ़ कक्षा बारहवीं बोर्ड परीक्षा में छात्र छात्राओं यानी कि स्टूडेंट को किस प्रकार के इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना है, क्या रूल्स होंगे, इन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। तो स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। फाइनली डिसीजन ले लिया गया है छत्तीसगढ़ कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएँ किस पैटर्न में होने वाला है। तो स्टूडेंट को बता दूँ, ओपन बुक पद्धति से कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षा होगा छत्तीसगढ़ बोर्ड वालों का। अब इसमें क्या-क्या इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करना है इसमें आपको बता दिया गया है। आपको बारी-बारी से उन पॉइंटों के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को ज्वाइन कर ले। आपका फर्स्ट पॉइंट है स्टूडेंट, अच्छे से आप लोग समझेंगे, जो जो पॉइंट आप लोगों को बोलते जाऊंगा वो चीज़ें आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ जाएगा। फर्स्ट पॉइंट है स्कूल वालों का, पूर्व में सभी परीक्षा केंद्रों को प्रश्न पत्र यानी कि question paper and answer sheet वितरित की गई है जो उनके पास सिक्योर है। सेकंड पॉइंट है आपका, परीक्षा सत्र 2020-21 के लिए इन प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिकाओं को ही उपयोग में लाया जाएगा। थर्ड पॉइंट है स्टूडेंट, ये भी स्कूल के लिए ही इंस्ट्रक्शन है, परीक्षा की सेल परीक्षा सत्र 2020-21 बनाकर सभी उत्तर पुस्तिकाओं के प्रथम पृष्ठ में लगाना अनिवार्य है। फोर्थ पॉइंट, प्रत्येक परीक्षा केंद्र के लिए नामांकित छात्रों की संख्यानुसार प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिका प्रदान किए जाने हेतु 40 सेंटीमीटर इंटू 30 सेंटीमीटर आकार के लिफाफे क्रय किए जाने होंगे। ये स्कूल के लिए इंस्ट्रक्शन है। इन लिफाफों के ऊपर छात्र का नाम, रोल नंबर, दिए गए प्रश्नों के विषय कोड एवं प्रदान की गई उत्तर पुस्तिकाओं की संख्या, प्रश्न पत्र प्रदान करने का दिनांक एवं समय तथा जमा करने का दिनांक एवं समय अंकित किया जाना है। फिफ्थ पॉइंट है, प्रत्येक छात्र के लिए आवंटित विषयों के आधार पर प्रश्न पत्र यानी कि उन ये छात्रों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, स्कूल के लिए भी इंस्ट्रक्शन है ये। जो स्टूडेंट जिस स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं उसको उसी का प्रश्न पत्र दिया जाएगा। पूरा चीज़ स्कूल में उन चीज़ों को फॉलो किया जाएगा। प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिका का लिफाफा वितरण के पूर्व ही तैयार किया जाना है। प्रत्येक विद्यार्थी को समस्त विषयों के प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिकाएँ एक साथ वितरित किया जाना है एवं एक साथ ही जमा कराई जानी है। प्रत्येक विषय हेतु एक मुख्य उत्तर पुस्तिका एवं एक पूरक उत्तर पुस्तिका प्रदान किया जाए तथा उससे वापस भी उसी भी प्रकार से लिया जाए, चाहे उसमें कुछ लिखा गया हो या ना लिखा हुआ। आपको दो उत्तर पुस्तिका मिलेगा, एक आपका मेन उत्तर पुस्तिका होगा और एक सहायक उत्तर पुस्तिका होगा, यानी कि एक सप्लीमेंट्री के जैसे उनको बोला जा सकता है। सिक्स पॉइंट है आपका प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिका के लिफाफे का वितरण एक जून से लेकर पाँच जून तक किया जाना है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एक ही जून को आपको भीड़ इकट्ठा करना है। स्टूडेंट चाहे तो इन डेट्स के बीच में कभी भी ले सकते हैं। एक जून से लेकर पाँच जून तक के इसका वितरित किया जाना है। अंतिम तिथि के पश्चात जो छात्र प्रश्न पत्र उत्तर पुस्तिका के लिफाफा लेने में उपस्थित होता है उसे अनुपस्थित रखा जाएगा। अगर इन डेट के बीच भी स्टूडेंट कैरी नहीं कर पाते हैं प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका को, तो उनको एब्सेंट माना जाएगा। सेवन्थ पॉइंट है स्टूडेंट, प्रश्न वितरण करते समय यानी कि कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल्स को पालन करना है। इसको आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, रोज़ आप देख रहे हैं, जिनका विज्ञापन के जरिए भी आप देखते हैं, तो इन चीज़ों को आपको फॉलो करना है। एट्थ पॉइंट है प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिका वितरण जमा पंजी में वितरण के समय सरल क्रमांक के अनुसार छात्र का रोल नंबर, वितरण दिनांक, उत्तर पुस्तिका की संख्या, छात्र का हस्ताक्षर लिए जाना है। और छात्र जहां जब परीक्षा केंद्र पर जाओगे तो वही सिग्नेचर करना जो आप लोग नामांकन पत्र भरे थे उस समय आप लोग वही हस्ताक्षर आपको करना है। नाइन पॉइंट है, ये चीज़ें आप लोगों के लिए नहीं है, सारी चीज़ें हैं यहाँ पर गाइडलाइंस किया गया है, आप इनको पढ़ सकते हैं आसानी से। अगर कहीं पर चीज़ें समझ में नहीं आ रहा है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उन पॉइंट को मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। और भी चीज़ें हैं जिनको आपको बताने की ज़रूरत है, किस तरह से इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करने हैं, क्या-क्या चीज़ें हो सकती है, तो एक टेलीग्राम चैनल आप लोगों के लिए बनाने वाला हूँ छत्तीसगढ़ बोर्ड वालों के लिए, जहाँ पर स्टूडेंट ज्वाइन हो सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, जहाँ पर जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की हेल्प हुआ तो मैं उनके लिए आपके लिए तत्पर रहूँगा। यही चीज़ें आप लोगों को बताने वाला हूँ। ज़्यादा अच्छी इंस्ट्रक्शन नहीं है, जो चीज़ें आप लोग पहले से करते आ रहे हैं, क्लास टेंथ के एग्जामिनेशन में किस तरह से आंसर शीट को भरा जाता है, इन्हीं चीज़ों के बारे में मेंशन किया गया। अदरवाइज़ आपका कुछ नहीं है इनमें भी, और ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। रोल नंबर आपको प्रॉपर तरीके से भरना है, जो चीज़ आपको इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे परीक्षा केंद्र पर उन्हीं गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना है। तो thanks for watching video, please subscribe your channel को ज्वाइन कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। मेरे साथ आप लोग ज्वाइन रहिए, कनेक्टेड रहिए, देखते हैं आगे हम क्या कर सकते हैं। तो thank you.